जय माता दी। मेरे चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। अखंड ज्योति जलाने के क्या फ़ायदे होते हैं, क्यों हमें अपने घर में अखंड ज्योति जलानी चाहिए? देखिए, ऐसे पूरे साल तो बहुत कम लोग ही अखंड ज्योति जला पाते हैं। कुछ बजट की बात होती है, कुछ उसका ध्यान रखने की बात होती है, क्योंकि जब भी हम अपने घर में अखंड ज्योत जलाते हैं तो अपने घर को स्वच्छ और पवित्र रखने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। साथ ही ज्योति का भी ध्यान रखना पड़ता है पूरी तरीके से कि ज्योति बुझने ना पाए, बंद ना होने पाए, खंडित ना होने पाए। इस वजह से पूरे साल तो बहुत ही कम लोग अखंड ज्योत जलाते हैं, लेकिन नवरात्रों में अखंड ज्योत लगभग अस्सी परसेंट लोग जलाते हैं और उस अखंड ज्योति का बहुत ज़्यादा हमारे जीवन में शुभ लाभ होता है। क्या लाभ होते हैं? तो सबसे पहले, सबसे पहली बात तो ग्रह पीड़ा दूर होती है। अखंड ज्योत जलाने से हमारे ग्रह पीड़ा दूर होती है, यानी ग्रह शांत होते हैं और घर में सुख समृद्धि आती है। आपका कोई भी कितने दिन से भी कितना भी बिगड़ा हुआ काम चल रहा हो, आप अखंड ज्योत जला करके उसके सामने आंखें बंद करके माता से विनती करिए कि माँ हमारे बिगड़े कार्यों को पूरा करें, बिगड़े कार्यों को बनाएं और संपन्न करें। निश्चित रूप से यदि आप दिल से, श्रद्धा से, भक्ति से, सच्चे मन से माता, माता से प्रार्थना करते हैं तो निश्चय ही आपके कार्य संपन्न होते हैं। उसके अलावा यदि लंबे समय से आपके घर में कोई व्यक्ति बीमार चल रहा है तो वो भी ठीक होता है। आप अखंड ज्योत जलाइए, उसके अखंड ज्योत के नीचे आधी मुट्ठी चावल रखिए, लेकिन साबुत चावल रखिए, ऊपर से अखंड ज्योत जला के रखिए और माता के सामने सच्चे मन से प्रार्थना करिए कि हे माँ, जो हमसे अपराध हुए हैं उनके लिए क्षमा कर दीजिए और इस व्यक्ति को, जो भी आपका व्यक्ति है उनका नाम लेकर के माँ से विनती करें कि इनकी बीमारी को माता ठीक करें। इसके अलावा घर में यदि रोज़ आपके झगड़े कलेश झगड़े हो, होते रहते हैं तो उसके लिए माता रानी से विनती करिए कि हे माँ, हमारे घर में सुख और शांति का निवास हो, तो आपके घर के क्लेश और झगड़े मिट कर मिट जाते हैं और आपके घर में शांति और सुख का निवास होता है। उसके अलावा जब कभी भी आप अखंड ज्योत जलाते हैं तो आपके घर में एक बहुत ही अच्छी ऊर्जा का संचार होता है, एक पॉजिटिविटी आती है, आपके घर में सकारात्मक ऊर्जा जो होती है वो प्रवेश करती है और आपके घर की जो नेगेटिविटी होती है यानी नकारात्मक ऊर्जा आपके घर से बाहर भाग जाती है।
क्योंकि अखंड ज्योति केवल एक साधारण सा दीपक नहीं है, उसमें माता रानी का निवास होता है। उसमें माता रानी साक्षात रूप में विराजमान रहती हैं। और आपने देखा होगा ज्योत जलते जलते अचानक कभी-कभी बहुत तेज होने लगती है या एकदम से ज्योत उठती है और कम होती है, तो वो माता रानी के संकेत होते हैं। किसी किसी समय माता रानी आपके कार्यों से बहुत प्रसन्न होती हैं तो ज्योत एकदम से तेज होती है। और कभी-कभी ऐसा भी होता है कुछ घरों में कि अखंड ज्योत तो जला लेते हैं लेकिन मन सच्चा नहीं है, लोगों की बुराई, लोगों के बारे में गलत सोचना, लोगों के साथ बुरा करना, ये सब कभी बंद नहीं होता, तो उनकी ज्योत निश्चय ही बंद होती रहती है। तो ये सब माता रानी के संकेत होते हैं कि वो साक्षात रूप में उस ज्योत में रहती हैं। तो अखंड ज्योत जलाने के बहुत सारे फ़ायदे हैं। यदि आपके घर में आपकी आपस में पति पत्नी की अनबन रहती है या आपस में आपके परिवार के सदस्य प्रेम से नहीं रहते हैं, उनके बीच में बहुत ज़्यादा मतभेद रहते हैं, तो वो भी अखंड ज्योत जलाने से दूर होते हैं। इस तरीके से अखंड ज्योत जलाने से हमारे घर के अंदर एक सकारात्मक ऊर्जा का प्रवेश होता है, सारे सकारात्मक कार्य होने लगते हैं, नकारात्मकता हमारे घर से बाहर चली जाती है। इसलिए अपने अपने घर में अखंड ज्योत जरूर जलाइए, माता रानी का स्मरण करिए, माता रानी सबका कल्याण करती हैं। नमस्कार, धन्यवाद।